Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. देखिए लास्ट लेक्चर के अंदर हमने कुछ न्यूमेरिकल्स ऑफ कोर्स किए थे Coulomb's Law के। आज हम जो न्यूमेरिकल करने वाले हैं चाहे वो दो या तीन ही हैं, लेकिन वो जो न्यूमेरिकल्स है इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं उन न्यूमेरिकल्स का पेपर में आने में। देखिए आ, मेरा काम है आपको वैरायटी ऑफ न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करवाना, तो बस वही मैं करवाने जा रहा हूँ आपको। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। चलिए अब हमने बात करनी बेटा इस न्यूमेरिकल की। कहते हैं कि टू आइडेंटिकल चार्जेस हैं Q each are kept at a distance r from each other. A third charge Q is placed on the line joining the above two charges such that the, all the three charges are in equilibrium. So what is the magnitude, sign and the position of charge Q? देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहली बात यहाँ पे ये है कि मैं यहाँ पे दो चार्जेस लूंगा और ऐसा सिमिलर सा एक और प्रैक्टिस भी करवाऊंगा ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। चलो एग्जांपल ही दे दूंगा कि भाई अगर ऐसा हुआ तो क्या करेंगे, ठीक है ना। तो बहुत ईजी सा है, जल्दी से बता देता हूँ। मेरे पास दो चार्जेस हैं, एक है कैपिटल क्यू और एक है दूसरा भी कैपिटल क्यू है। इनके बीच का डिस्टेंस क्या है हमारे पास, आर है, ठीक है। अब वो कह रहा है कि थर्ड चार्ज, एक, एक थर्ड चार्ज स्मॉल क्यू हमने कहीं पे इसी लाइन पे कहीं पे भी रखना है हमें, ताकि वो जो चार्ज है वो मतलब ताकि तीनों चार्जेस आपके इक्विलिब्रियम पे आ जाए। अब तीनों चार्जेस इक्विलिब्रियम का मतलब होता है कि अगर मैं क्यू पर नेट फोर्स निकालूंगा बाकी दो चार्जेस का तो वो जीरो आना चाहिए। इवन अगर मान लेते हैं ये आपकी लाइन है, सपोज इस लाइन पे यहां पर मान लीजिए मैं स्मॉल क्यू कंसिडर कर लेता हूं, अगर इस पे नेट फोर्स निकालूंगा तो भी जीरो आना चाहिए और इस पे अगर नेट फोर्स निकालता हूं तो भी आपका जीरो आना चाहिए। तो अगर पोजीशन पता करना है तो उसके लिए क्या मेथड है पहले ये देखिए। पोजीशन पता करने के लिए सबसे पहले आप क्यू को कहीं पे भी बीच में रख दोगे, एक का आप एक्स मान लीजिए तो ऑब्वियस है दूसरा क्या हो जाएगा आपका आर माइनस एक्स आपके पास आ जाएगा। अब ऐसे सिचुएशन में हमने क्या करना है, जो बीच वाला चार्ज क्यू है उस पर नेट फोर्स क्योंकि जीरो है तो मतलब ये हुआ, आ, इसको ए मान लेता हूं, इसको बी मान लेता हूं मैं, ठीक है। So since net force on small q is equal to zero, therefore force due to Q at point at point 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 at point A is equal to, magnitude wise कर रहा हूं बेटा, force due to Q at point B। अब ऐसे सिचुएशन में क्या करना है आपने, आ, इस Q का इस स्मॉल Q पे निकालेंगे तो आएगा बेटा K capital Q small q divided by x का स्क्वायर इज इक्वल टू, अगर इसका इस पे निकाल रहे हैं तब हम करेंगे यहाँ पे that is K capital Q small q divided by R minus x whole square कर दिया। यहां से K से K आपका यहाँ पे कैंसिल हो गया। ये K मतलब होता है one by four pi epsilon naught, याद रखें K की वैल्यू क्या होती है one by four pi epsilon naught, ये हम पढ़ चुके हैं इसलिए मैं यहाँ पे K डायरेक्टली पुट कर रहा हूँ।
So one by x square is equal to one by r minus x का होल स्क्वायर, अंडर रूट ले लेंगे, one by x equal to one by r minus x, cross multiply कर दो या रेसिप्रोकल ले लो, आपकी मर्जी है। तो r minus x is equal to x आ गया, x equal to r by two आ चुका है मेरे पास। तो मतलब ये है कि चार्ज एग्जैक्टली कहाँ होगा, आपके सेंटर पॉइंट पे होगा। तो इस तरीके से आपने ये वाला जो numerical है या ये वाला पार्ट जो है वो आपने सॉल्व करना है। तो इस पार्ट के अंदर हमने ये देखा कि, कि हमने चार्ज की अगर पोजीशन पता करनी है तो कैसे पता कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखो कैपिटल क्यू है, यहाँ पे फोर ई, यहाँ पे स्मॉल ई, कुछ भी हो, हमेशा यही तरीके से आपने इस चीज को सॉल्व करना है। अब आगे बताता हूं आपको मैं। आ, मान लेते हैं कि अब आ, हाँ, नेक्स्ट क्या उसने बोला कि find the magnitude and the sign of the charge. जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है कि भाई आपने क्या करना है, जैसे यहाँ पे क्या, क्या है मेरे पास कैपिटल क्यू और यहाँ पे भी क्या है कैपिटल क्यू, और इनके बीच का जो डिस्टेंस है उसमें ये जो सेंटर पॉइंट है आपका वो आर का आ गया। और मैं ऑलरेडी वैसे वैसे तो मैं पता कर चुका हूँ यार कि इनका जो डिस्टेंस है वो टोटल are है, तो नहीं आर नहीं था वो, वो क्या है हमारा this is Q, और मैं ऑलरेडी पता कर चुका हूँ कि ये एग्जैक्टली सेंटर में है तो ये एक्स बाई टू है, और यहाँ से यहाँ तक एक्स नहीं था, मैंने आर माना हुआ था ना, तो आर माना था, तो आर माना था तो ये है मेरा आर बाई टू ऐसे, हाँ आर ही है ना, हाँ तभी, और आर बाई टू यहां से है, ठीक है। पोजीशन मैं ऑलरेडी पता कर चुका हूं, लेकिन अगर मुझे ये पता करना है कि इसका चार्ज की वैल्यू क्या है और उसका साइन क्या है, तो जो मैं मेथड बताऊंगा उसको फॉलो करना प्लीज। आप इसको छोड़ बाकी किसी भी दो चार्जेस में से किसी एक चार्ज के ऊपर नेट फोर्स लेकर जीरो कर दो। मतलब ये कि net force on capital Q is equal to zero, ठीक है। अब आप उन, उनके मैग्नीट्यूड को इक्वेट मत करना क्योंकि आपको साइन भी साथ में चाहिए, साइन चाहिए तो इसलिए आप क्या करेंगे, इस क्यू का पहले इस पे निकालते हैं फोर्स, तो that will be one by four pi epsilon naught capital Q small q divided by r by two whole square plus net force है ना, नेट फोर्स मतलब दोनों को प्लस करके should be equal to zero, क्योंकि फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो जब मैं ऐसे करके उसको सॉल्व करूंगा तो मैं साइन का जो प्रॉपर चार्ज है ना, चार्ज का प्रॉपर जो साइन है वो मैं पता कर सकता हूँ। सो देखिए यहाँ पे अब इस कैपिटल क्यू का इस पे निकालने का तरीका क्या आएगा, one by four pi epsilon naught capital Q into capital Q divided by r का square and that should be equal to zero. One by four by five common निकाल लो, कॉमन निकाल के उधर जाएगा, खत्म हो जाएगा ये आपका ऑटोमेटिकली। मतलब क्या है मैं बताता हूँ, one by four pi epsilon naught, ठीक है, capital Q small q by R square by four is equal to minus one by four pi epsilon naught capital Q capital capital Q का square divide by R square. ठीक है, अब ध्यान से देखिए, सबसे पहली बात one by four pi epsilon naught, one by four pi epsilon naught यहीं पे खत्म हो जाता है। ये एक क्यू यहाँ के एक क्यू से कैंसिल हो गया, आर स्क्वायर यहाँ पे आर स्क्वायर से कैंसिल हो गया आपका, तो four Q is equal to minus capital Q, तो स्मॉल क्यू क्या आ गया, minus capital Q divide by four आ जाएगा, और ये आपका रिक्वायर्ड आंसर है। तो अगर आपके चार्ज का मैग्नीट्यूड पता करना है तो आंसर है क्यू बाय फोर, लेकिन उसने साइन बोला है इसलिए इसका मतलब है जो चार्ज आपने बीच में रखा है वो आपका नेगेटिव साइन का होना चाहिए। I hope आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। देखिए अभी तो जो आपने numerical किया है, जैसे कि इसको ध्यान से देखो, इसमें हमारे पास जो चार्जेस दिए गए थे वो आइडेंटिकल चार्जेस थे। जैसे हमारे पास दो पॉजिटिव हैं या दो नेगेटिव हैं तो उसके लिए आपने यही मेथोडोलॉजी इस्तेमाल करके अपना पोजीशन ऑफ the charge पता कर लेना है जहां पर ये आपका जीरो हो जाता है फोर्स आपका। लेकिन मान लीजिए, मान लीजिए कि अगर मेरे पास एक पॉजिटिव चार्ज हो और एक मेरे पास नेगेटिव चार्ज हो, तो उस कंडीशन में अगर मुझे चार्ज की पोजीशन पता करनी है तो वो कैसे पता करूंगा। देखिए ध्यान से इस चीज को समझना, एक कैपिटल क्यू है बेटा, एक मेरे पास यहाँ पे माइनस क्यू है, और अब मुझे पोजीशन पता करनी है आ, अपने स्मॉल चार्ज क्यू की जहां पर आ, इस पे नेट फोर्स जो है वो आपका जीरो हो। पहली बात समझ लीजिए कि इन दोनों के बीच में आप कोई भी पॉइंट ले लीजिए, वहां पर कभी भी नेट फोर्स जीरो नहीं हो सकती। उसका रीजन बहुत सिंपल है। अगर मान लीजिए कि ये एक पॉजिटिव चार्ज मैं यहाँ पे ले रहा हूं, तो ये पॉजिटिव चार्ज इसको रिपेल करेगा, ये नेगेटिव वाला इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि दोनों तरफ फोर्सेस की डायरेक्शन सेम है, तो कभी भी नेट फोर्स जीरो नहीं हो सकती। और इवन मान लीजिए अगर मैं माइनस क्यू भी मान लो कंसिडर कर लेता हूं, तो ये जो पॉजिटिव वाला है ये अपनी तरफ खींचेगा, ये इसको रिपेल करेगा, जिसकी वजह से यहां पर भी देखोगे तो नेट फोर्स कभी जीरो नहीं हो सकती। तो अब सवाल सबसे बड़ा ये पैदा होता है कि सर हमारा नेट फोर्स जीरो होने के लिए चार्ज का किस तरफ होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आंसर देखो बहुत ज्यादा सिंपल है, आपकी जो फोर्स जीरो होती है वो हमेशा नेगेटिव वाले साइड के जस्ट बाहर होती है। इसकी डिटेलिंग या इसके बारे में आपको मैं और अच्छे से बताऊंगा जब मैं इलेक्ट्रिक फील्ड समझाऊंगा, बट अभी के लिए मान के चले कि ये जो नेगेटिव क्यू है जस्ट इसके बाहर हमारे पास क्या होती है, यहाँ पे वो पॉइंट है जहां पर हमारी नेट फोर्स की वैल्यू हमारी जीरो होती है। और रीजन बहुत साफ है, सपोज कर लो कि अगर मेरे पास एक क्यू है तो ये जो नेगेटिव वाला ये अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा और ये जो क्यू वाला है ये आप बाहर की तरफ क्या करेगा, रिपेल करेगा। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको मैंने यहाँ पे समझानी है कि अगर तो ये एक प्लस क्यू है और ये माइनस क्यू है, तो उस केस में जस्ट इसके बाहर चार्ज का होना और उस पर नेट फोर्स जीरो होना पॉसिबल नहीं हो पाता। अब आप बोलेंगे सर ऐसा क्यों? क्योंकि अगर दोनों का मैग्नीट्यूड एग्जैक्टली सेम है तो माइनस क्यू से तो इसका डिस्टेंस क्या है, कम है, बट इससे ज्यादा है, और ज्यादा होने की वजह से इस पे कोई ना कोई नेट फोर्स रहेगी ही रहेगी और आंसर कभी भी आपका जीरो नहीं आएगा। तो इसके लिए अब क्या होना चाहिए? होना यह चाहिए कि अगर ऐसी सिचुएशन मिले आपको, ऐसी सिचुएशन मिले, मैं आपको करके दिखाऊंगा ना ताकि आपको समझ में आए। आपको मुझे हर एक चीज बतानी पड़ती है ना बेटा कि अगर ये होगा तो क्या होगा, ये होगा तो क्या होगा, इसलिए थोड़ा सा समझना। अगर इसमें मान लो एक फोर क्यू है और मान ली फोर ई मान ले, तो चलो मेरे पास एक फोर ई है और एक मेरे पास माइनस ई है, तो अब इसका मैग्नीट्यूड ज्यादा है और इसका मैग्नीट्यूड कम है। अब ऐसे कंडीशन में ये पॉसिबिलिटी है कि माइनस वाले के जस्ट बाहर हमें अपना पॉइंट मिलेगा जहां पर हमारे नेट फोर्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। अब ये पोजीशन पता करने का तरीका क्या है? सबसे पहले ऑब्वियस है कि ये हमें यहाँ पे आर कुछ तो दिया ही होगा और यहां से मैं इसका डिस्टेंस ए मान लेता हूं कि ए इसके दूरी है यहां से, ठीक है। तो बस अब मुझे क्या करना है कि इस पे नेट फोर्स जीरो होनी चाहिए, मतलब मैग्नीट्यूड जो है फोर्स का दोनों का एग्जैक्टली सेम होना चाहिए। तो देखिए force due to four E should be equal to force due to minus E, ठीक है। यहाँ पे force due to force E क्या हो जाएगा मेरे पास, one by four pi epsilon naught, that is four E into E divided by R plus A का whole square is equal to, यहाँ आ जाएगा बेटा one by four pi epsilon, क्योंकि मैग्नीट्यूड ले रहा हूँ ना मैं, इसलिए फोर नहीं, फोर ई नहीं, मैंने एक गलती कर दी है यहाँ पे, मैं ठीक कर देता हूँ प्लीज, क्योंकि मैं जो चार्ज निकाल रहा हूँ इस पे निकाल रहा हूँ ना, so answer will be will be four E into Q, हाँ ये है। तो यहाँ पे आ जाएगा बेटा E into Q divided by A square, इसका इस पे निकालूंगा तो ये मैग्नीट्यूड वाइज आएगा। यहां से आप इसको कैंसिल कर दीजिए, ये कट गया इसके साथ बेटा, ये क्यू से क्यू आपका कट जाएगा, ई से ई आपका कट जाएगा, तो four upon R plus A का whole square is equal to one upon A square मेरे पास आ गया। तो बेटा बस क्या करना है, मैंने अंडर रूट करना है, तो two divided by R plus A is equal to one upon A, ये इधर जाएगा तो two A is equal to R plus A आ गया, ये इधर आएगा। सो बेटा मेरे पास यहाँ पे आ गया that is three ए, नहीं two A, two A minus A मतलब A is equal to R मेरे पास यहाँ पे आ चुका है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस पॉइंट का जो डिस्टेंस है मेरे माइनस ई से कितना होना चाहिए, आर के बराबर ही होना चाहिए, तब जाकर हमें हमारा जो नेट फोर्स है वो हमें जीरो मिलेगा। I hope आपको ये बात अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। क्लियर? तो याद रखें कि अगर तो मेरे पास बेटा इक्वल चार्जेस हैं तो जिस पॉइंट की आप बात कर रहे हो तो बीच में कहीं पे भी पॉइंट ले लो, आराम से आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए मेरे पास ऑपोजिट चार्जेस हैं तो एक का मैग्नीट्यूड ज्यादा होना बहुत इंपॉर्टेंट है एज कंपेयर टू दूसरे के, और तब जाकर जो नेगेटिव वाला होता है जस्ट उसके बाहर अगर आप देखेंगे तो वहां पर आपको आपकी फोर्स की वैल्यू जीरो मिलती है। कैसे सॉल्व करना है वो मैं आपको यहाँ पे बता चुका हूं।
अब बात करते हैं लास्ट numerical की। ये हमारा लास्ट numerical है। देखिए यहाँ पे कहता है कि two small spheres each having mass m kg and charge q coulombs are suspended from a point by insulating thread and each of length क्या बेटा हमारी L metre long है, but of negligible mass. If the theta is the angle each thread makes with the vertical then equilibrium। अच्छा, मैं बात समझने की कोशिश करें, ये थोड़ा अलग टाइप का numerical है आपका। कहता है कि मेरे पास दो पेंडुलम्स हैं, एक तरह से दो स्फीयर्स हैं, स्मॉल स्फीयर, उनको धागे से बांधा हुआ है, ठीक है। ये धागा है आपका, इस धागे की जो लेंथ है बेटा वो एल ली हुई है, तो इसका भी एल है और इसका भी आपका एल आपका लिया हुआ है। सेंटर में हमारे पास एक वर्टिकल लाइन है, वर्टिकल लाइन के साथ ये एंगल थीटा बनाता है, ये भी एंगल आपका थीटा बना रहा है। ये है लाइन ज्वाइनिंग इन दोनों के बीच का। अगर मैं ध्यान से इस, मान लेते हैं आर क्या है हमारे पास, ये है distance between the two charged sphere, इस पे चार्ज क्यू है और इस पे भी चार्ज आपका क्यू है। थोड़ा सा ध्यान से अब समझेंगे इस चीज को। पहली बात, ये जो क्यू है इस वाले क्यू को रिपेल करेगा, तो ये आपका फोर्स ऑफ रिपल्शन आ चुका है, ठीक है। इसके अलावा इसके खुद का जो वेट है mg, वो नीचे एक्ट करेगा। धागे में टेंशन होती है टी, वो यहाँ पर आपका एक्ट कर रहा है। अब देखिए इसके मैं दो कंपोनेंट कैसे बनाऊंगा, अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी आपका थीटा होगा, ये हो जाएगा टी कॉस थीटा, और ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो ये आ गया आपका टी साइन थीटा। क्योंकि सिस्टम इक्विलिब्रियम के अंदर है तो मतलब ये हुआ कि टी साइन थीटा हमारा एफ के बराबर आएगा, टी कॉस थीटा हमारा एम जी के बराबर आएगा, क्योंकि इक्विलिब्रियम के अंदर क्या होता है कि जो एक्स एक्सिस की फोर्सेज है वो बैलेंस होती है, as well as Y axis की फोर्सेस भी बैलेंस हो जाती हैं। इन दोनों को मैं आपस में डिवाइड करूंगा क्योंकि मुझे टी नहीं चाहिए हमारे आंसर के अंदर। तो ये आ गया बेटा मेरे पास टेन थीटा, टेन थीटा हो गया बेटा फोर्स अपॉन एम जी। अब प्लीज थोड़ा ध्यान से समझना, फोर्स हो जाएगा बेटा क्या, वन एम जी उधर ले जाता हूं मैं, है ना, एम जी को उधर ले जाते हैं तो एक काम करते हैं, सो एफ will be क्या आ जाएगा बेटा आपके पास, that is M G tan of theta. अब मैं फोर्स की वैल्यू बात करते हैं, फोर्स की बात करते हैं। देखिए फोर्स क्या है, फोर्स है one by four pi epsilon naught Q square upon इनके बीच का डिस्टेंस का स्क्वायर, डिस्टेंस का स्क्वायर जो कि हमारा एम जी टेन थीटा के बराबर है। अब बात सिर्फ इतनी है कि इसमें हमें डिस्टेंस भी नहीं दिया हुआ, तो डिस्टेंस मुझे निकालना पड़ेगा इन टर्म्स ऑफ एल। कैसे फाइंड करेंगे, थोड़ा ध्यान से इसको देखा जाएगा। देखिए अगर ये आप ध्यान से इस वाले पार्ट को देखते हो, let me make another choice, देखिए ये वाला पार्ट है और ये देखिए ये एक राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे शो हो रहा है। अगर ये एंगल थीटा है और ये आपका आर एल है आपके पास, तो ये हाइपोटेन्यूज है, तो साइन थीटा अगर आप निकालते हो तो साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर, है ना, परपेंडिकुलर इसका नाम दे देता हूं, नीचे वाले का नाम है एक्स मान लेते हैं बस अपना, तो एल अपॉन एक्स मेरे पास आ गया, तो एक्स क्या आ गया बेटा मेरे पास यहाँ पे, आ, नहीं परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये आ जाएगा मेरे पास perpendicular upon hypotenuse that is L, ये इधर मल्टीप्लाई होगा तो एक्स आ गया बेटा बाय एल साइन ऑफ थीटा। तो अगर आप देखते हो यहाँ पे आर जो है वो टू एक्स है, एक एक्स ये वाला और एक ये वाला, ठीक है, एक ये वाला है और एक ये वाला है, तो टोटल टू एक्स है, तो मतलब टू एल साइन थीटा जो है वो मेरी आर की वैल्यू है। बस सब्स्टिट्यूट करिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए कैसे करेंगे, तो Q square is equal to four pi epsilon naught ये गया, आर स्क्वायर की जगह पे आ जाएगा टू एल साइन थीटा का होल स्क्वायर, साथ में एम जी टेन थीटा तो ऑलरेडी है ही है, तो क्यू स्क्वायर आ गया बेटा मेरे पास फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, ये आ गया four L square sine square theta, साथ में आ गया M G tan of theta. आप चेक कर लीजिए ये और ये एग्जैक्टली अब सेम आ चुका है। तो बस इस तरीके से आपने ये वाला न्यूमेरिकल सॉल्व करना था। I hope आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि इसको कैसे करना था, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने बाकी के जो कुछ न्यूमेरिकल्स आपको, मतलब मुझे बताने थे रिलेटेड टू Coulomb's Law, वो मैंने बता दिए हैं। I hope आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि इन न्यूमेरिकल्स को कैसे आपने सॉल्व करना था। इसके बाद जो भी कोई न्यूमेरिकल आएगा वो इसी का ही एक हिस्सा होगा, मतलब आपने इसी कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके कोई भी न्यूमेरिकल जो है वो आराम से आप सॉल्व कर पाएंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.